तुम्हारा दादा की लड़के की शादी महां उनके परिवार में होने वाली है यह किसने कहा था आपको की जो आ उस लड़की को फोन करो वे लिया था वे चला रहा था वे पूम गंगे पर्धान कौन है पर्धान कौन है और अब करते हैं तो उसमें यह देखा गया कि यह तरह किस तरह कि वादे उसे करा ला तो मेसेज लेके तो उसमें इसने उसको बार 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 उसको कभी अपने आपको पर्मान बताता है कभी आपको दबंग बताता अपने आपको कभी कहता है कि जो उससे बात करो उसको मुझे लास मेसेज आया इसके पास वो आई फेट्यू का आया हुआ, उसके बाद ही अखटना हो जाती है। इनके द्वारा लगातार लड़की को परिशान किया जा रहा था, मुबाईल पर मैसेज दिये जा रहे थे और लड़की द्वारा उसको एश्विकार किया जा रहा था। बारे में इनके द्वारा कुछ नाम बताये गए हैं जो नाम बार बार ये बदल बदल के बता रहे हैं हत्या में जो शामिल अन्य लोग है उनके बारे में भी विवेशना जा रही है इनकी कॉल डिटेल्स डियने प्रोफाइलिंग उसके आधार पर अग्रीम कारवाई की जा जो अभी तक की नाम जद्गियां हुई थी उन नाम जद्गी में उनका आपस में एक छोटा विवात केवल मृतक पक्ष के भाई से था उसे लेकर अभी तक कोई एविडेंस ऐसा सामने नहीं आया है कि उनके द्वारा हत्या की गई है इस पर अभी भी जो इन्वेस्टिके और उसके साथ ही जब उन मेसेज के आधार पर पवन सरोज को पकड़ा गया तो पहले वो मना करता रहा कि मैने कोई लड़की को मैसेज नहीं दिया ना मैं लड़की को जानता हूं लेकिन जब उसको मैसेज दिखाये गये उसका मोबायल बरामत किया गया तो स्वै Muslim के मोबा जिससे जो पोक्सों की धाराएं हैं वो भी इसमें कम की जा रही है। लोगों द्वारा किया गया है इसके बारे मेडिकल ओपीनियन ली गई जो अभी जो पोस्मार्टम पैनल था उससे बाचीत की गई थी तो उनके द्वारा बताया गया कि जो इंजरीज हैं मैला के जो अंगों पर वो उसमें काफी सिमेट्री है जिससे लगता है कि जो काटने क कि मारने की जो कारवाई की गई है उस मियुफ्ती के ऊपर वह एक द्वारा की गई है लेकिन जो दूसी जो इनकी मां हैं मृतका की वह भी उसको भी मारा गया है उनके साथ रेव की पुष्टी नहीं हुई है यहां क्योंकि अनपड़ है और एक तरफा प्यार करता था उसे तो प्राइमा फेसाई उस पर कुछ चोटों के निशान है जिसको इसे स्वम एड़ मिट कर रहा है कुछ इसकी शड़ पर निशान मिले हैं जिसको यह पान के निशान बता रहा है लेकिन देखने में वो खून के निशान पृतीत होते हैं इनके कपड़े, इनके जितने भी अन एविडेंस हैं, उनको कलेक्ट कर, हम F.S.L. भेज रहे हैं, और DNA प्रोफाइलिंग के बाद ये मामला एकदम क्लियर हो जाएगा. तो इसके बाद कोई मैसेज नहीं है, तो ये उससे हमने, नाही मैंने मोबाइल लिया, नाही मैं इससे विला हूँ, तो इसकर ये बात पिसी दो गई है कि ये वैक्टी अभी इन्वेस्टिकेशन में सहयोग नहीं कर रहे हैं, ब्लड सेंपल भीजा जाएगा, इनके जो कपड लिस्ट में और इनके कितने भी कॉंटेक्ट लिस्ट है, तो ये वैक्टी काफी समय से उस लड़की का पीछा करता था, वहीं पडोस में रहता है, ज्यादा दूरी करकर नहीं है इसकी लिए, और भट्टा मजदूर के रूप में काम करता है, ब्लेट शट्रिंग का कारे कर तो वहाँ वास पास बठे जो वरकर्स हैं, उसके पास इसका आना जाना था, और वहीं से इस तो नहीं मिला है, और नहीं किसी दंकी जैसी अभी बात कोई सिर्व होई है, जहां तक इनके अन्य केसिस का संबन्द है, उसके बारे में बता दिया गया है कि उसमें इंड्वेस पर आखे सिर्वेस से और विलंग वर्क्स के लिए इंड्राइप पहराएजा जाना है, बेंड्वेस के लिए उसके रहा है, लेकर और विलुंद्वार्स के लिए उसमें एक्षैफ।